Hello friends, welcome back my YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में हम बनाएँगे फ्रंट कट वाली डिज़ाइनर गाउन। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ये जॉर्जेट फैब्रिक लिया है चार मीटर और इसको इस तरीके से फोल्ड करके मैंने डबल फोल्ड करके इसको बिछा दिया है। अगर आपको घेरा ज़्यादा चाहिए तो इसको फोर फोल्ड करके भी बिछा सकते हैं। मुझे कम ही इसमें घेर चाहिए। इस तरीके से इसको फोल्ड करके और इसको एक साइड से और फोल्ड करेंगे और इस तरीके से इसको बिछा देंगे तिरछा। और यहाँ से मैंने कमर का फोर्थ पार्ट निकाल के इसमें मैंने और निशान लगाया है। जितने आपकी कमर है इसका फोर्थ पार्ट निकाल के आप निशान लगा सकते हैं। और इस तरीके से इंच टेप रखते हुए आपको नीचे घेरे पर भी निशान लगाना है। और अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी कटिंग कर ली है। जब भी हम अम्ब्रेला गाउन की कटिंग करते हैं तो इस तरीके से अम्ब्रेला में जॉइंट आता है, तो मैंने इस जॉइंट की भी कटिंग कर ली है। और कटिंग करके इस तरीके से इसको मिलाएंगे। जो ये जो जॉइंट है मेरे दो पार्ट्स में है, तो इन दोनों को भी इस तरीके से सिलाई करके और इस पर अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये ये मैंने आंचल वाला कपड़ा लिया है अस्तर का, तो इस पर मैंने पहले सबसे पहले जिप लगानी है, तो उसके लिए मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल कर निशान लगाया है। एक इंच पे मैंने निशान लगाया है। उसके बाद में हम इस, इसका मेज़रमेंट लेंगे। तो मेज़रमेंट के लिए मैं यहाँ से शोल्डर का निशान लगाऊंगी पहले। तो मैंने इस तरीके से ये शोल्डर पे सात इंच पे मैं शोल्डर का निशान लगाया है। और शोल्डर का निशान लगाने के बाद हम गले का निशान लगाएंगे। तो मैंने ढाई इंच पे से यहाँ पर गले पर निशान लगाया है और गले की लंबाई मुझे यहाँ पर रखनी है तीन इंच के समथिंग। आप जितना चाहे उतना गला रख सकते हैं। अब यहाँ से मैं निशान लगाऊंगी लंबाई का, क्योंकि आंचल की जितनी हमें लंबाई रखनी है आप उस हिसाब से निशान लगाना है। तो मुझे यहाँ पर साढ़े सोलह पे मैं इस पर निशान लगाऊंगी। इस तरीके से मैंने इस पर निशान लगा दिया है। अब यहाँ से मैं इस पर आर्मोल के लिए निशान लगाऊंगी। तो आर्मोल मैंने यहाँ पे छः इंच का रखूँगी और यहाँ पे से चेस्ट के लिए निशान लगाऊंगी। दस इंच पे चेस्ट का निशान लगाऊंगी और इन दोनों निशानों को एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। इस तरीके से स्केल से रख के इस पर लाइन ड्रॉ कर लूँगी। अब यहाँ से मैंने निशान ये लाइन ड्रॉ कर लिया। अब हमें आर्मोल का निशान लगाना है, तो उसके लिए मैं स्केल लूँगी। अगर आपके पास इस तरीके की स्केल नहीं हो तो आप आराम से इसको लगा सकते हैं। और तो मैंने इसको चौकोर शेप दे दिया है। चौकोर शेप देने के बाद यहाँ पर आर्मोल की गोलाई दूंगी। इस तरीके से आप एक इंच टेप रखते हुए एक इंच की गोलाई दे सकते हैं इसमें, इस तरीके से। और हमारे आर्मोल की गोलाई कम से कम साढ़े आठ इंच होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने आठ इंच के समथिंग मेरे गोलाई आ चुकी है। अब यहाँ से मैं चेस्ट का मेजरमेंट लूँगी। तो चेस्ट का जो फोर्थ पार्ट है उसको निकाल के मैंने यहाँ पर निशान लगाया है। आगे दो इंच का लूजिंग रखूँगी। और यहाँ पर भी कमर के लिए भी मुझे इस तरीके से निशान लगाना है, जिसमें दो इंच का मैं लूजिंग ऐड करूँगी। इस तरीके से फोर पार्ट निकाल के इसमें, और नीचे की जो हमारी कमर है उस पर भी मैंने लूजिंग का निशान लगाऊंगी। तो इस तरीके से मैंने फोर्थ पार्ट निकाल के और नीचे से दो इंच का लूजिंग लूँगी इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, तो मैंने इसको निशान लगा लिया है। अब इसकी कटिंग करेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब हमें ये दो पार्ट्स हैं हमारे, दोनों को अलग अलग कर लेना है क्योंकि हमें यहाँ पर इसकी जिप अटैच करनी है तो इस दोनों पार्ट को अलग अलग कर लेंगे। अब हमें फ्रंट पार्ट की कटिंग करनी है तो पहले बैक पार्ट को इस तरीके से रखते हुए जो हमने चेन का मेज़रमेंट निकाला है उसको अंदर की तरफ़ फोल्ड करते हुए इस पर निशान लगाना है इस तरीके से। अब इसमें आर्मोल का शेप सेम वैसे ही दे देंगे इस तरीके से और जो हमें गला रखना है गले का हम निशान लगा के इस पर छोड़ देंगे। तो गले हम हमें आगे का गला मुझे यहाँ पर पाँच इंच का रखना है तो मैंने इसमें पाँच इंच का निशान लगा के इसको भी चौकोर से बना दूँगी, फिर अंदर से इसमें गोलाई लगा दूँगी इस तरीके से चौकोर शेप दे के। अब यहाँ से आधा इंच का हमें शोल्डर डाउन करना है तो इस तरीके से आधा इंच का शोल्डर डाउन के लिए मैंने निशान लगाया है। ये शोल्डर डाउन इसलिए करते हैं ताकि हमारे इसमें जो कंधे हैं हमारे, उससे, इससे कंधे हमारे उतरते नहीं हैं। और यहाँ पर इस पर भी लंबाई, मैंने लंबाई का निशान लगाया है। यहाँ पर मैं आधा इंच इसको फ्रंट पार्ट है तो आधा इंच इसको छोटा रखूँगी। और नीचे से आधा ऐसे एक इंच का मैं मार्जिन इसमें ऐड करूँगी नीचे की साइड से, क्योंकि हमें Prince कट का बनाना है तो ये Prince कट के लिए इसमें एडजस्ट हो जाएगा। और यहाँ से हमें जो चेस्ट का फोर्थ पार्ट है उस पर मुझे निशान लगाना है और दो इंच का मुझे इसमें लूजिंग ऐड करनी है। तो चेस्ट से नीचे वाली कमर पे भी हमें फोर्थ पार्ट निकाल के दो इंच की लूजिंग ऐड करनी है और अब हमें कमर पे निशान लगाना है तो कमर का भी हमें फोर्थ पार्ट निकाल के इस तरीके से और इसमें हम तीन इंच की लूजिंग ऐड करेंगे। तीन इंच की लूजिंग इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि हमें Prince कट का इसको बनाना है तो एक इंच लूजिंग इसमें Prince कट में हमारा चला जाएगा। अब यहाँ पर Prince कट के लिए हमें दस इंच पे, साढ़े दस इंच पे निशान लगाना है जहाँ पर हमारा टक्स आएगा। इस तरीके से दस इंच पे मैंने निशान लगाया और नीचे से हमें लगाना है चार इंच पे निशान लगाना है और यहाँ से हमें लगाना है चार चार इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से। अब यहाँ से इसको और इसमें एक लाइन स्ट्रेट करके यहाँ निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से दो ढाई इंच का हमें निशान लगाना है चाक बनाने के लिए इस तरीके से और इसको मिला देंगे। अब यहाँ से मिलाने के बाद इस पर यहाँ से एक इंच ऊपर रखते हुए इस पर निशान लगाना है। चौक का निशान लगाने के बाद इसको लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हम आर्मोल की तरफ़ इसको शेप दे देंगे। तो इस तरीके से सबसे पहले हम यहाँ पर आर्मोल का निशान लगाएँगे पहले, क्योंकि एक इंच हम, एक इंच हमें इसको डाउन करना है। तो इस तरीके से जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसके आर्मोल को इस तरीके से हम डाउन करके निशान लगा लेंगे और यहाँ से Prince कट का शेप बनाते हुए इस पर मिड पॉइंट पे निशान लगाएँगे इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ये मैंने निशान लगा दिया है और डार्क करके मैंने इसको निशान कर दिया है।
और यहाँ से हम आधा इंच का थोड़ा सा घुमाव देंगे इस तरीके से। आप चाहे तो काटते टाइम इसको घुमाव लगा सकते हैं, मैंने पहले आपको बता दिया है घुमाव लगा के। अब यहाँ से हम आधा आधा इंच का नीचे डाउन करके लेंगे। ये इसलिए लेंगे जब हम Prince कट को जोड़ेंगे तो उस टाइम पे ये हमारा जो कपड़ा है अंदर की तरफ़ ऊपर चला नहीं जाएगा, बराबर हो जाएगा। जो ये नीचे एक्स्ट्रा कटेगा वो एडजस्ट हो जाएगा इसमें सिलने के बाद। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। सेम इसी तरीके से मेन फैब्रिक पे भी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे पार्ट्स की मेन फैब्रिक पर भी कटिंग कर ली है। अब हमें बैक पार्ट को रेडी करना है। तो बैक पार्ट को सबसे पहले हम गले से रेडी करेंगे। तो गले पर इस तरीके से दोनों पार्ट्स को मिलाते हुए इस पर सिलाई कर लेंगे। मैंने गले पर सिलाई लगा दी है। अब इस पर छोटे छोटे इस तरीके से कट लगाएँगे और इसको अंदर की तरफ़ हम फोल्ड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, तो इस तरीके से मैं इसको फोल्ड कर लूँगी अंदर की तरफ़ और अंदर की तरफ़ फोल्ड करते हुए इस पर एक सिलाई लगा दूँगी दोनों साइड से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों दोनों पार्ट से रेडी कर लिए हैं। जो हमारा बैक पार्ट था उसके मैंने दो पार्ट किए थे कट करके बीच में से, और इस तरीके से अब हमें front पार्ट की भी कटिंग करके और इस तरीके से मैंने इसको front पार्ट को भी गले को बना दिया है। अब हम इसके जो जॉइंट है पार्ट्स है जो Prince कट वाले उनको हम अटैच करेंगे इस तरीके से। तो मैंने सबको जोड़ के पहले कंप्लीट कर लिया था। तो इस तरीके से इनको रखेंगे और यहाँ से हम इसको जॉइंट करेंगे। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो स्लीव्स के लिए मैंने बचा जो कपड़ा था उसमें से हम स्लीव्स निकालेंगे और इसको मैंने फोर फोल्ड में बिछा लिया है। हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो दस इंच है और इसकी लंबाई हमारे इक्कीस इंच है। इस तरीके से इसको फोल्ड करके अच्छे से बिछा लेंगे। अब यहाँ से हम फोल्डिंग के लिए हम निशान लगाएँगे कि हमें आस्तीन अंदर अंदर से फोल्ड करनी है और इसके बाद में हम जितने आस्तीन रखने हैं उतने हमें यहाँ पर निशान लगाएँगे। तो मैंने ग्यारह इंच पे इसकी आस्तीन रखनी है और इन दोनों को निशानों को इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से मैंने इसको निशान लगाते टाइम अब यहाँ नीचे से मैं तीन इंच पे डाउन के लिए निशान लगाऊँगी अंदर की तरफ इस तरीके से। हमें आस्तीन का जो स्लीव्स की हमें शेप देना है इस तरीके से नीचे से तीन इंच पे निशान लगाएँगे और ऊपर से आर्मोल का जो हमारा गोलाई है जितनी हमारी फिटिंग आएगी उसका लेके और इसमें एक इंच लूजिंग का रखते हुए निशान लगा देंगे और इन निशानों को इस तरीके से डॉट डॉट करके सबसे पहले आर्मोल का निशान लगाएँगे।
ये देखिए, इस तरीके से आर्मोल का निशान लगाएँगे और इसके बाद हम इसकी जो दोनों निशान है फिटिंग के, इस तरीके से इसको मिला देंगे। ये देखिए, मैंने इसको इसको मिला दिया है और यहाँ से फोल्ड हो गया हमारे आस्तीन। अब हमें यहाँ पर पप जो बनाना है, पप के लिए हम अब जितने आप कपड़े की लंबाई लेंगे आस्तीन के बाद में पप की, तो मैंने यहाँ पर मेरे पप के आस्तीन आ रहे चौदह, मैंने तेरह इंची से यहाँ पर लिया है। चौदह इंच पूरा कपड़ा हमारे आ रहा है। जितना आप जितना लंबा आप कपड़ा लेंगे उतने ही आपके पफ बनेंगे और इस तरीके से इसको डॉट डॉट करते हुए यहाँ पर मिलाएँगे। तो मैंने जहाँ ये निशान लगाया है, एक इंच से नीचे इंच पे निशान लगाया है और उसको फिर सबसे पहले हम डॉट डॉट करके यहाँ पर मिलाते जाएँगे। पहले लाइन ड्रॉ नहीं करेंगे, पहले डॉट डॉट करके इस तरीके से सीधा इसको मिला देंगे। अब इसको एक लाइन ड्रॉ करके डार्क कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से इसको मिला दिया है मैंने और इस तरीके से ये शेप हमारे आस्तीन का आएगा और यहाँ से हमें इस तरीके से गोलाई देते हुए इस पर लगा देना। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। अब आर्मोल की यहाँ से हमें एक कट का निशान लगाएँगे क्योंकि हमें यहाँ तक ही आर्मोल पे चुन्नट लेने है, इस तरीके से बनाना है, बीच में से भी कट का निशान लगाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने फ्रंट पार्ट को भी कट रेडी कर लिया है सिलाई करके दोनों जोड़ को जोड़ के। अब हमारा बैक पार्ट है, इसको हमें रेडी करना है। तो इस तरीके से हमें जिप लगाने है क्योंकि इसमें दो पार्ट्स हमने किए थे चेन लगाने के लिए। तो इसको इस तरीके से रखते हुए अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसको जॉइंट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बैक पार्ट को भी रेडी कर लिया है चेन लगा के। और दोनों पार्ट्स हमारे रेडी हो चुके हैं। अब इन दोनों पार्ट्स को इस तरीके से रखते हुए शोल्डर्स पे सिलाई लगा देंगे और आस्तीन भी हम इसमें अटैच कर लेंगे साथ ही। तो ये देखिए फ्रेंड्स, शोल्डर को जॉइंट लगाने के बाद अब हम आस्तीन अटैच कर रहे हैं। तो आस्तीन का हमारा जो मिड का मैंने टक्स का निशान लगाया है, यहाँ पर मैंने कट का निशान लगाया है, वहाँ पर मैं एक पिन लगा दूँगी। इस तरीके से इसको अटैच कर दूँगी ताकि हमें मिड पॉइंट का पता रहेगा, हमारे आस्तीन आगे पीछे नहीं रहेगी। अब यहाँ पे आस्तीन को और नीचे के हमारे जो आंचल है उसको मिलाते हुए इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे। टक्स हमें इस तरीके से लेना है फ्रेंड्स, जो हमारा शोल्डर है तो शोल्डर की तरफ ही टक्स हमें लेना है। दोनों साइड के शोल्डर्स पे टक्स जो लेंगे हम इस तरीके से चुन्नट अंदर की तरफ लेते हुए ही चुन्नट लेंगे आस्तीन के। हम पिन को हटा देंगे। यहाँ से भी हमारा ये एक साइड के पार्ट्स का जो हमारा बैक पार्ट है उस तरह के, के चुन्नट हमारे ख़त्म हो चुके हैं। अब हमें फ्रंट पार्ट के चुन्नट रेडी करने हैं। तो फ्रंट पार्ट के चुन्नट हमें इस तरीके से जिधर हमारा शोल्डर है, शोल्डर की सिलाई, उसी तरफ हमें चुन्नट का शेप देना है इस तरीके से। जैसे इस तरीके से इधर दिया है तो अब इसको इस तरीके से उल्टा रखते हुए इस पर चुन्नट लगाएंगे और चुन्नट हमें वहीं तक ही लगाना है जहाँ पर हमने एक कट का निशान लगाया था चुन्नट लेने के लिए।
इस तरीके से मैं स्लीव्स को चुन्नट लेके और यहाँ तक हमारे चुन्नट लेके ख़त्म कर देंगे। अब इसके बाद में इसकी आस्तीन की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों आस्तीन को अटैच कर लिया सेम वैसे ही दोनों पार्ट्स को बता दिया। अब हमें नीचे का जो घेरा है उसे हमें रेडी करना है। तो इस तरीके से मैंने इसको कट करके रखा था। अब यही अंदर की तरफ़ जो हमारे पार्ट्स रहेंगे, ये खुला ओपन का साइड है, इसको हम एक तरफ़ फोल्ड करके रेडी करेंगे। और जो हमारा अम्ब्रेला की कटिंग करी थी, वो हमारे दो जॉइंट निकले थे, तो उन जॉइंटों को भी इस तरीके से यहाँ पर अटैच करेंगे। हमारे दो पार्ट्स है तो इन दोनों को सिलाई करेंगे पहले, उसके बाद हम इस पर अटैच करेंगे। और नीचे की तरफ़ से भी हम इसको आधा आधा इंच फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, वो जो हमारे दो जॉइंट थे उसको मैंने इस तरीके से अटैच कर लिया है। और यहाँ पर गोलाई देते हुए हम इसकी भी सिलाई करेंगे। जो हमारा ओपन पार्ट्स है, इस तरीके से मैंने उसको भी अटैच कर लिया है, फोल्ड कर लिया है। और यहाँ से भी मैं नीचे से आधा आधा इंच फोल्ड करके इस तरीके से मैंने घेरे को कंप्लीट कर लिया है। फ्रेंड्स, ये देखिए नीचे से भी मैंने सिलाई लगा दी। अब हमें जो हमारा ऊपर का सीना है और नीचे का जो घेरा है, इन दोनों को अटैच करेंगे। तो हमारा जो बीच का मिड पॉइंट है, ये हमारा ओपन पार्ट्स है। इन दोनों पार्ट्स को इस तरीके से रखते हुए, क्योंकि हमें आगे टक कट रखना है, तो इन दोनों कट को आगे रखते हुए सिलाई करेंगे। दोनों पार्ट्स को अटैच करके इसको रेडी कर लिया है। अब हमें फ्रंट पार्ट्स पर मैंने कपड़े के बटन लगाए हैं इसमें। तो फ्रेंड्स, हमारा गाउन बहुत ही सुंदर बन के रेडी हुआ है। इसे आप पैंट प्लाजो के साथ में या पैंट के साथ में आप कैरी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि मेरे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।